दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर अभी हम लोग 26 जनवरी, जो कि गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है, और आज हमारा देश यानी भारत जो है ये तिहत्तरवां गणतंत्र दिवस मना रहा है। ये काफ़ी स्पेशल दिन है हम सभी के लिए, क्योंकि आज ही के दिन जो है हमें पूर्ण स्वराज मिला था और जो हमारा संविधान है ये लागू हुआ था, ठीक है। इसलिए ये काफ़ी ज़्यादा जो है हम सभी के लिए जो है स्पेशल दिन है। तो इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट सिक्सटी क्वेश्चन इस वीडियो में देखने वाले हैं और ये सिक्सटी क्वेश्चन जो है आपके आने वाले जो है एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से लास्ट तक देखिए और चैनल पर आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो है बेल आइकन जरूर से ऑन कर दें, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन दिया गया है, छब्बीस जनवरी 2022 को गणतंत्र दिवस की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई? तो देखिए 26 जनवरी 2022 को गणतंत्र दिवस की जो है ये तिहत्तरवां जो है वर्षगांठ मनाई गई है। आपको याद रखना है ये साल मतलब 26 जनवरी 2022 को तिहत्तरवां जो है वर्षगांठ मनाई गई है। आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर टू है, 26 जनवरी 2022 को गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि कौन होंगे? तो देखिए कोविड की वजह से जो है 2021 और 2022 जो रहा है इसमें कोई जो है मुख्य विदेशी मुख्य अतिथि जो है नहीं आए हैं, ठीक है। तो मतलब कोई मुख्य अतिथि नहीं होंगे, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, कोई भी नहीं, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, 26 जनवरी के दिन ही गणतंत्र दिवस क्यों मनाया जाता है? तो देखिए ये तो हम बता ही चुके हैं कि 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस जो है क्यों मनाया जाता है, क्योंकि इसी दिन जो है हमें पूर्ण स्वराज मिला था, ठीक है। इसी कारण से जो है 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। और 26 जनवरी 1950 को जो है हमारे देश का जो है संविधान लागू हुआ था, ठीक है। तो आपको ये भी बातें याद रखनी है, इसी कारण से 26 जनवरी को जो है ये गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर चार है, सुप्रीम कोर्ट ने किस अनुच्छेद के तहत ध्वज फहराने के अधिकार को मौलिक अधिकार के रूप में घोषित किया है? तो देखिए ध्वज फहराना जो है ये एक मौलिक अधिकार है और ये किस अनुच्छेद के तहत जो है घोषित किया गया है? तो यह अनुच्छेद उन्नीस ए के तहत जो है घोषित किया गया है, ठीक है। तो आपको याद रखना है, आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर पाँच है, भारतीय ध्वज को सबसे पहले कब स्वीकार किया गया? तो भारतीय ध्वज को सबसे पहले जो है ये 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वीकार किया गया था, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा option A. Question number six है, भारत का संविधान कितनी भाषाओं में लिखा गया है? देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए। जो भारत का संविधान है ये दो भाषाओं में जो है मतलब लिखा गया है, हिंदी और अंग्रेजी भाषा में, ठीक है। आपको याद रखना है हिंदी और अंग्रेजी भाषा में जो है ये भारत का संविधान लिखा गया है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर सात है, भारतीय संविधान को किस समिति के नेतृत्व में अंतिम रूप दिया गया? तो ये ड्राफ्टिंग कमेटी के द्वारा दिया गया था, जिसके अध्यक्ष बी आर अंबेडकर थे। आपको याद रखना है, भारतीय संविधान को किस समिति के नेतृत्व में अंतिम रूप दिया गया था? तो ड्राफ्टिंग कमेटी के द्वारा, ठीक है, याद रखना है, ड्राफ्टिंग कमेटी के द्वारा, जिसके अध्यक्ष बी आर अंबेडकर थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आठ है, भारत के संविधान में गणतात्मक व्यवस्था किस देश से ली गई है? तो गणतात्मक जो व्यवस्था ली गई है तो ये फ्रांस से ली गई है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारत का गणतंत्र कब लागू हुआ था? तो देखिए भारत का जो गणतंत्र लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा ये। क्वेश्चन नंबर दस है, गणतंत्र दिवस पर भारत का ध्वजारोहण कौन करते हैं? गणतंत्र दिवस पर भारत का ध्वजारोहण कौन करते हैं? तो राष्ट्रपति करते हैं। याद रखना है आपको, गणतंत्र दिवस पर यानी 26 जनवरी को जो है ये राष्ट्रपति ध्वजारोहण करते हैं। और एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि 15 अगस्त को यानी स्वतंत्रता दिवस को जो है ध्वजारोहण कौन करते हैं? तो प्रधानमंत्री करते हैं, ठीक है, आपको याद रखना है। ध्वजारोहण 15 अगस्त को जो है स्वतंत्रता दिवस पर जो है प्रधानमंत्री करते हैं और गणतंत्र दिवस यानी 26 जनवरी को जो है राष्ट्रपति करते हैं, ठीक है, याद रखना है आपको। अगला क्वेश्चन है, गणतंत्र दिवस पर विभिन्न राज्यों में ध्वजारोहण कौन करते हैं? तो देखिए विभिन्न राज्यों में जो गवर्नर होते हैं यानी जो राज्यपाल होते हैं राज्य के, उस राज्य के जो राज्यपाल होते हैं वो मतलब अपने राज्य में जो है ध्वजारोहण करते हैं, आपको याद रखना है, आंसर हो जाएगा ये। भारतीय संविधान सभा द्वारा संविधान को कब अपनाया गया था? तो संविधान सभा के द्वारा संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जो है अपनाया गया था, ठीक है, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जो है अपनाया गया था और 26 जनवरी 26 जनवरी 1950 को जो है लागू किया गया था, ठीक है, आपको याद रखना है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर तेरह है, संविधान भारत का संविधान बनाने में कितना समय लगा? देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। भारत का जो संविधान है इसको बनाने में कितना समय लगा था? तो दो साल ग्यारह महीने और अठारह दिन जो है इसको बनाने में समय लगा था। आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, पहला गणतंत्र दिवस कब मनाया गया था? पहला गणतंत्र दिवस कब मनाया गया था? तो पहला जो है छब्बीस जनवरी 1950 को जो है मनाया गया था, ठीक है, जिस दिन संविधान लागू हुआ था उसी दिन जो है पहला गणतंत्र दिवस मनाया गया था, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, पहले गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि कौन थे? पहले गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि कौन थे? तो इंडोनेशिया के राष्ट्रपति सुकार्नो थे, याद रखना है आपको, इंडोनेशिया के राष्ट्रपति सुकार्नो थे, ठीक है। पहला गणतंत्र दिवस समारोह कहाँ आयोजित किया गया था? पहला गणतंत्र दिवस समारोह कहाँ आयोजित किया गया था? तो ये आयोजित किया गया था इरविन इरविन स्टेडियम में, ठीक है। आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन है, जिस समय भारत का गणतंत्र लागू हुआ उस समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? तो उस समय भारत के राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। ठीक है, आंसर हो जाएगा ये। 26 जनवरी 1950 को गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि कौन थे? तो देखिए 2021 और 22 जो था ये कोरोना की वजह से जो है इसमें कोई मुख्य अतिथि नहीं थे, लेकिन 2022 में थे। तो आपको बताना है कि 2022 के गणतंत्र दिवस पर जो है मुख्य अतिथि कौन थे? तो मुख्य अतिथि थे ब्राज़ील के राष्ट्रपति जियर बोल्सोनारो। ठीक है, बोल्सोनारो जो थे ये ब्राज़ील के राष्ट्रपति जियर बोल्सोनारो थे। ठीक है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 19 है, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किया था? देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किया था? तो पिंगाली वेंकैया ने तैयार किया था। ठीक है, आंसर हो जाएगा सी। दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। ठीक है, और अपने भाई, दोस्त, रिश्तेदार, रिलेटिव, मतलब कोई दोस्त आपकी इन चीज़ों गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उनको भी ये वीडियो शेयर कर सकते हैं ताकि उनकी भी कुछ हेल्प हो सके। तो वीडियो शेयर ज़रूर करें और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर ऑन करें। बेल आइकन ऑन करने से फ़ायदा ये होता है कि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन जो है आपको समय से मिल मतलब मिल सकेगा। ठीक है, तो बेल आइकन जरूर से ऑन करें। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, राष्ट्रीय ध्वज पर बने चक्र को क्या कहते हैं? राष्ट्रीय ध्वज पर जो चक्र बना होता है उसको क्या कहते हैं? तो उसको अशोक चक्र और धर्म चक्र। अशोक चक्र या फिर धर्म चक्र, किसी किसी एग्जाम में आपको धर्म चक्र भी देखने को मिलेगा। तो आपको ये दोनों मतलब ये दोनों को एक ही चीज़ है, तो आपको अशोक चक्र मिलेगा तो ठीक है, या फिर धर्म चक्र मिलेगा। ठीक है, तो इसको क्या बोलते हैं? राष्ट्रीय ध्वज पर बने चक्र को अशोक चक्र या फिर धर्म चक्र। ठीक है, याद रखना है आपको। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज पर बने चक्र को कहाँ से लिया गया है? तो इसको लिया गया है सारनाथ अशोक स्तंभ से। ठीक है, सारनाथ अशोक स्तंभ से इसको लिया गया है। आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, भारत के राष्ट्रीय झंडे में चरखे की जगह चक्र कब अस्तित्व में आई? पहले जो था चक्र था, मतलब चरखे था, तो उसके बाद जो है चरखे की जगह चक्र कब अस्तित्व में आई थी? तो ये आई 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। याद रखना है 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को आई। आंसर हो जाएगा option A. Question number twenty three है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात कितना है? तो देखिए राष्ट्रीय ध्वज का जो लंबाई और चौड़ाई है इसका अनुपात आपको बताना है। तो लंबाई जो है तीन है और चौड़ाई जो है दो है, तीन अनुपात दो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इसमें जो है तीन रंग होते हैं। ठीक है, और आपको याद रखना है। और यहाँ पर चक्र होता है जिसमें 24 तिलियाँ होती है, याद रखना है आपको। क्वेश्चन नंबर 24 है, स्वतंत्र भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे? स्वतंत्र भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू जो थे ये स्वतंत्र भारत के पहले जो है प्रधानमंत्री थे। आंसर हो जाएगा बी। स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री कौन थे? स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री कौन थे? तो ये थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर 26 है, भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? तो आप सभी को पता ही होगा महात्मा गांधी जी ने भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत की थी। आंसर हो जाएगा सी। भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के रचयिता कौन है? तो वंदे मातरम की रचना किसने की थी? तो इसकी रचना जो है बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने की थी। आंसर हो जाएगा बी। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा का नारा किसने दिया था? तो देखिए इसका नारा जो है ये सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। स्वतंत्र भारत के पहले रक्षा मंत्री कौन थे? तो पहले जो रक्षा मंत्री थे वो थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। ठीक है, स्वतंत्र भारत के पहले रक्षा मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। स्वतंत्र भारत के पहले रेल एवं परिवहन मंत्री कौन थे? तो पहले रेल और परिवहन मंत्री डॉक्टर जॉन मथाई थे। ठीक है, स्वतंत्र भारत के थे। आंसर हो जाएगा बी। भारत के पहले रेल मंत्री कौन थे? तो पहले जो रेल मंत्री थे वो थे आसिफ अली। ठीक है, आसफ अली थे। और स्वतंत्र भारत के पूछा जाए कि रेल मंत्री कौन थे तो जॉन मथाई थे, आपको याद रखना है। इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो इनकलाब जिंदाबाद का नारा जो है भगत सिंह ने दिया था। आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर 33 है, वंदे मातरम का नारा किसने दिया था? तो वंदे मातरम का जो नारा दिया था उन्होंने बंकिम चंद्र बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने जो है वंदे मातरम का नारा दिया था। आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर 34 है, भारत छोड़ो का नारा किसने दिया था? भारत छोड़ो का नारा किसने दिया था? महात्मा गांधी जी ने दिया था। ठीक है, आंसर हो जाएगा सी। स्वतंत्र भारत के पहले गृह और सूचना एवं प्रसारण मंत्री कौन थे? स्वतंत्र भारत के पहले गृह और सूचना एवं प्रसारण मंत्री कौन थे? तो ये थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर 36 है, स्वतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री कौन थे? तो देखिए पहले जो वित्त मंत्री थे वो थे आर के शनमुखम सेठी। कौन थे? आर के शनमुखम सेठी थे। आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर 37 है, स्वतंत्र भारत के पहले कानून मंत्री कौन थे? तो पहले कानून मंत्री डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। आपको याद रखना है, स्वतंत्र भारत के पहले कानून मंत्री डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। सी आंसर हो जाएगा। स्वतंत्र भारत के पहले वाणिज्य मंत्री कौन थे? तो पहले वाणिज्य मंत्री सी एच भाभा। ठीक है, सी एच भाभा थे। आंसर हो जाएगा सी।
स्वतंत्र भारत के पहले खाद्य और कृषि मंत्री कौन थे? स्वतंत्र भारत के पहले खाद्य और कृषि मंत्री कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। ठीक है, आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी है। स्वतंत्र भारत के पहले उद्योग और आपूर्ति मंत्री कौन थे? स्वतंत्र भारत के पहले उद्योग और आपूर्ति मंत्री कौन थे? तो ये थे डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी। ठीक है, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी थे, आंसर हो जाएगा सी। स्वतंत्र भारत के पहले श्रम मंत्री कौन थे? तो करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, बाबू जगजीवन राम जो थे ये स्वतंत्र भारत के पहले श्रम मंत्री थे। स्वतंत्र भारत के पहले स्वास्थ्य मंत्री कौन थे? तो स्वास्थ्य मंत्री जो थे वो राजकुमारी अमृत कौर। ठीक है, राजकुमारी अमृत कौर थी स्वतंत्र भारत के पहले स्वास्थ्य मंत्री। ठीक है, आंसर हो जाएगा सी। फोर्टी थ्री है। स्वतंत्र भारत के पहले संचार मंत्री कौन थे? तो संचार मंत्री ये थे रफ़ी अहमद किदवई। ठीक है, रफ़ी अहमद किदवई जो थे ये स्वतंत्र भारत के पहले संचार मंत्री थे। भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो भारत के पहले राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद थे। ठीक है, बी आंसर हो जाएगा। भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति, तो देखिए भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति सर्वपल्ली राधाकृष्णन। ठीक है, सर्वपल्ली राधाकृष्णन आंसर हो जाएगा सी। भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन थे? उप प्रधानमंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल। ठीक है, सरदार वल्लभ भाई पटेल भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री थे। ठीक है, स्वतंत्र भारत के पहले कार्य खान एवं ऊर्जा मंत्री कौन थे? स्वतंत्र भारत के पहले कार्य खान एवं ऊर्जा मंत्री कौन थे? तो ये थे नरहर विष्णु गाडगिल। ठीक है, नरहर विष्णु गाडगिल थे, आंसर हो जाएगा सी। स्वतंत्र भारत के पहले राहत और पुनर्वास मंत्री कौन थे? स्वतंत्र भारत के पहले राहत और पुनर्वास मंत्री कौन थे? तो ये थे केसी नियोगी। ठीक है, केसी नियोगी थे, आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी है। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन। ठीक है, लॉर्ड माउंटबेटन स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। ठीक है, और भारतीय गवर्नर जनरल पूछा जाए तो सी राजगोपालाचारी। ठीक है, स्वतंत्र भारत के भारतीय गवर्नर जनरल सी राजगोपालाचारी और भारत के प्रथम स्वतंत्र लॉर्ड माउंटबेटन थे, आंसर हो जाएगा सी। भारत के प्रथम वायसराय कौन थे? तो प्रथम वायसराय लॉर्ड कैनिंग। ठीक है, लॉर्ड कैनिंग प्रथम वायसराय थे, आंसर हो जाएगा ये। स्वतंत्र भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? तो अंतिम गवर्नर जनरल सी राजगोपालाचारी। ठीक है, सी राजगोपालाचारी अंतिम गवर्नर जनरल थे। भारत का एकमात्र भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? भारतीय गवर्नर जनरल आपको बताना है, तो ये तो हमने अभी बताया कि सी राजगोपाला चक्रवर्ती राजगोपालाचारी ये मतलब स्वतंत्र भारत के भारतीय गवर्नर जनरल थे। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा ये। भारत के राष्ट्रीय गान जन गण मन के रचयिता कौन है? तो जन गण मन के रचयिता रविन्द्रनाथ टैगोर है। ठीक है, कौन है? रविन्द्रनाथ टैगोर, आंसर हो जाएगा सी।
भारत के राष्ट्रीय ध्वज में तीन रंग की पट्टियाँ कौन सी है? तीन रंग की जो पट्टियाँ है वो है केसरिया, सफ़ेद और हरा, ठीक है। ये राष्ट्रीय ध्वज जो है इसमें तीन रंग की जो पट्टियाँ हैं, तीन रंग की पट्टियाँ हैं, ऊपर है केसरिया, बीच में सफ़ेद और हरा, ठीक है, और बीच में जो है चक्र है, ठीक है। चक्र का रंग गहरा नीला है और इसमें जो है चौबीस तिलियाँ है, ठीक है, इसमें चौबीस तिलियाँ है, याद रखना है आपको। और इसकी लंबाई और चौड़ाई ये तो बता ही चुके हैं कि तीन अनुपात दो होता है, ठीक है, याद रखना है। और इसका डिजाइन किसने तैयार किया था? पिंगाली वेंकैया ने, पिंगाली वेंकैया ने इसका डिजाइन तैयार किया था, याद रखना है। राष्ट्रीय ध्वज। महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन को कब शुरू किया? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन को महात्मा गांधी जी ने उन्नीस सौ तीस में जो है शुरू किया था, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग, ठीक है, लॉर्ड कैनिंग जो था ये अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल था। भारत के राष्ट्रीय ध्वज का क्या नाम है? तो राष्ट्रीय ध्वज के नाम, ध्वज का जो नाम है वो है तिरंगा, ठीक है। भारत का जो राष्ट्रीय ध्वज है उसका नाम क्या है? तिरंगा, ठीक है। यह कथन किसका है? एक ध्वज न हमारी स्वतंत्रता बल्कि हम सभी लोगों की स्वतंत्रता का प्रतीक है। यह कथन किसका है? एक ध्वज न सिर्फ हमारी स्वतंत्रता बल्कि सभी लोगों की स्वतंत्रता का प्रतीक है। तो यह कथन किसने दिया था? तो यह कथन जो है जवाहरलाल नेहरू का है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन है, स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा का नारा किसने दिया था? तो देखिए इसका नारा जो है बाल गंगाधर तिलक ने दिया था, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा सी। उसके बाद यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, यह नारा किसने दिया था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, यह नारा किसका है? तो देखिए ये आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन रहेगा। ऑप्शन है आपके पास सुभाष चंद्र बोस, महात्मा गांधी जी, सुभाष चंद्र बोस दो बार हो गया, इनमें से कोई नहीं। सही आंसर जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, ठीक है, और अपने दोस्तों में भी इसे शेयर कर सकते हैं, ठीक है। और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर सेंड कर दें, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, ठीक है। आप।